Assalamualaikum to everyone, आप सभी का welcome है आपके अपने चैनल चॉक आन डेशर अचाडमी पर हम उमीड करते हैं आप सब अच्छी से होंगे तो आज की क्लास में हम पढ़ेंगे, कल की क्लास में हमने इनकी हलाते जिंदगी आने के असमत चुकताई की हलाते जिंदगी के उपर पढ़ा है आज हम देखेंगे इनके कारणामे तो असमत चुकताई के कारणामे हम सबसे पहले देखेंगे कि इसमें जिए हम सबसे पहले क्या देखेंगे इनकी नौवले देखेंगे इनकी नौवले हम देखेंगे सबसे पहले इनका जो पहला नौवल जिबी और इनका दूसरा नौवल कौन सा है इसकों में पढ़ना है जो के हमारे निसाद में शामिल है टेडी लग्कीर जो है यह नौवल दूसरा नौवल है असमें चुगताई का दूसरा नौवल है जो कब लिखा गया था जो 1944 EC में लिखा गया था और शाय हुआ था 1945 इसको हमें पढ़ना है जिबी जो है असमत का पहला नौवल है 1941 और टेडी लग्कीर जो है दूसरा नौवल है असमत का जो कब लिखा गया 1944 में लिखा गया है और 1945 EC में इसी शाया किया गया है और इनका तीसरा नौवल जो है जिसका क्या नाम है मासुमा मासुमा जो है इनका तीसरा नौवल है और चौथा नौवल जो है सोधाई सोधाई जो है इनका चौथा नौवल है उसके बाल हम देखेंगे दिल की दुनिया दिल की दुनिया यहासमत का रोमाणी नावलेट है असमत का दिल की दुनिया और उसके बाद अजीब आद्मी यह भी इनका नॉबल है जंगली को बीधर भी इनका नावल है जंगली को भूतर भी इनका नावल है 1970 और उसके बाद बांदी बांदी भी जोहन का नावल है तीन अनाड़ी भी इनका नावल है जंगली को भूतर बांदी और तीन नाड़ी और उसके बाद देखेंगे इनका दस्वा नावल एक कत्रा खून एक कत्रा खून एक कत्रा खून नावल है और उसके बाद नकली राज़कुमार नकली राज़कुमार उनका नावल है और उसके बाद कागजी है पहरन यह भी इनका नावल है अब हम देखेंगे इनके अफसान में मजबू है इनके अफसानी मजबूए हम देखेंगे नावल जो है हमने देख लिए है इनके अब हम देखेंगे इनके अफसानी मजबूए अफसानी मजबूए जो है इनके इनका पहला अफसानी मजबूआ कौन सा है तो कलिया जो है इनका पहला अफसानी मजबूआ है इसमें जो है तेरा अफसाने है याद रखेंगे इसमें कितने अफसाने है इसमें तेरा अफसाने शामिल है उसके बद इनका दूसरा अफसानी मजबूआ है चोटे इनका दूसरा अफसानी मजबूआ है उसके बाद एक बाद ये भी इनका अफसानी मजबूआ है चोई मूई चोई मूई चोटे जो है अगर हम बात करेंगे चोटे जो है अफसानी मजबूआ दोसरा इनका इसका पेश लफस किस ने लिखा है तो कृषण चंद्र ने लिखा है इसका पेश लफस कृषण चंद्र ने लिखा है क्रिष्यन चंद्रे ने इसका पेश लफस लिखा है और इनका चौथा अफसानी मजबुआ कौन सा है चुई मुझी शुटम कर पांचवा है दो हाथ इनका पांचवा अफसानी मजबुआ है दो हाथ उनी सो पच बन उसके बार चठडा है शेतान ये भी इनका अफसानी मजमुआ है साथवा है बदन की खुश्बू बदन की खुश्बू आफवा इनका अफसानी मजमुआ है दानी बांखपन दानी बांखपन जो है इनका आफवा अफसानी मजमुआ है और नमवा जो है अमर बेल अमर बेल इनका नमवा अफ्सानी मजमूवा है और नमवा है अमर बेल इनका दसी अफ्सानी मजमूवा जो है वह कौन सा है दस्वा थोड़ी सी पागल थोड़ी सी पागल इनका दस्वा अफसानी मजमुआ है उसके बाद आदी अवरत आदा खाव आदी अवरत आदा खाव ये ग्यारवा इनका अफसानी मजमुआ है इसके बाद हम देखिनगी इसके पेमेर हरे आदा खाव का नाव है उसके बाद हमी है फॉछ उसके भार आदेखा है अजीम वेक चुगदाई का खाका है किनना इनकी बहन नाम था असमत चुगदाई एजी मेक रिप्टाई का खागा है दो जकी नाइटीन हंदर फिटी फोर उसके बाद हम देखेंगे रुपोर्ताज रुपोर्ताज जो है रुपोर्ताज कौन सा है बंबई से बहपाल तक बंबई से बहपाल तक बंबई से बहपाल तक इनका रुपो ताज है और इसके बाद हम देखेंगे इनके एहम अफसाने असमित चुगदाई के एहम अफसाने जो है जो इंपोर्टन है उनको हम देखेंगे एहम अफसाने सबसे पहले हम लिखिएंगे काफिर जो है इनका अफसाना है इंपोर्टन्ट है यह अफसाना है इनका उसके बाद तिल तिल भी इनका अफसाना है और बूल बलाईया भी इनका अफसाना है बूल बलाईया उसके बार छोटी आपा ये भी क्या है अफसाना है छोटी आपा सोने का अंडा सोने का अंडा भी इनका अफसाना है और तीन अनाडी टीन अनाड़ी भी इनका अफसाना है उसके बाद एक शोहर के खातिर एक शोहर के खातिर this आरे क्या है अफसाने हैं और रसमी चुबताई के उसके बाद लिहा जिसपर खाशी का इल्जाम भी लगा था और जिसपर मुकदमा भी चला था इंपोर्टन अफसाना है उसके बाद सास जो है ये भी एक अफसाना है और चोहती का जोड़ा जो है ये भी क्या है एहम अफसाना है काफिर है तिल है भूल बुलायां छोटी आपा छोटी आपा सोने का अंडा सोने का अंडा तीन अनाडी एक शोहर की खातिर और लिहा सास और जो है चोथी का जोड़ा ये सारे अफसाने क्या है एहम अफसाने है असमत चुकताई के